हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? फ्रेंड्स, आज मैं आपको picsart के अंदर cb photo editing कैसे करते हो वो सिखाने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो कि पहले वाले फोटो के अंदर मैंने कैसे हेयर स्टाइल और जो बंदा उसको मैंने शूज़ पहना के एक पूरा फोटो एडिटिंग कॉन्सेप्ट ही चेंज कर दिया। तो फ्रेंड्स, इस टाइप का फोटो आप भी बना सकते हो। चैनल पर नहीं आए तो चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। चलिए फोटो एडिटिंग को स्टार्ट करते हैं। picsart एप्लीकेशन को ओपन कर देना और यहाँ से आपको बैकग्राउंड एक सिलेक्शन कर देना है। बैकग्राउंड सेलेक्ट होने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बॉटम लेयर में ऑल फोटो का एक ऑप्शन मिल जाएगा। ऑल फोटो वाले ऑप्शन में जाके फ्रेंड्स आपको यहाँ से खुद का एक एच डी टाइप इमेज ले लेना है। ये वाला जेपीजी इमेज लेने के बाद आपको यहाँ पे टॉप में ऐड बटन के द्वारा इसे ऐड कर देना है। बैकग्राउंड इरेज करने के लिए यहाँ पे बॉटम लेयर में आपको कट आउट वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा। कट आउट वाले ऑप्शन में जाकर फ्रेंड्स बैकग्राउंड इरेज करने के लिए आपको अपनी बॉडी सरफेस पे ये जो रेड डॉट्स है वो आपको कुछ स्टेप से मिला देना है। मिला देने के बाद टॉप पे जो एरो बटन है वहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। क्लिक होने के बाद फ्रेंड्स आपका फोटो यहाँ पे रेंडर हो जाएगा। रेंडर होने के बाद फ्रेंड्स आपको इस फोटो को कर देना है सेव। सेव करने के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स यदि आपके फोटो में एक्स्ट्रा बैकग्राउंड अभी भी आ रहा है तो टॉप में इरेजर टूल की सतह से आप अपने फोटो को जूम करके कुछ इस टाइप से पिक्सल तरीके से बैकग्राउंड इरेज कर सकते हो। इसके लिए आपको साइज़ और ओपेसिटी थोड़ा थोड़ा आपको कम कर देना है, जिसकी सतह से अच्छे तरीके से आपका बैकग्राउंड इरेज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे भूलना नहीं है, आपको फोटो को थोड़ा जूम करके ही करना है ताकि पिक्सल्स उसके दिख जाएंगे। फोटो को यहाँ पे आपको कुछ स्टेप से सेंटर अलाइन कर देना और फिर से ऑल फोटो पे चले जाना। ऑल फोटो पे जाकर फ्रेंड्स आपको एक शूज़ वाले एक इमेज ले लेना है। ये वाले इमेज को आपको लेने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, फोटो को कुछ जूम करके यहाँ पे आपको इस बॉटम लेयर यानी इसके पाव के नीचे यहाँ पे सेट करना है। तो आपको फोटो को यहाँ पे जूम कर देना और जो शूज़ वाला इमेज है वो आपको थोड़ा सा इसका स्ट्रेचिंग कम कर देना और इसके चप्पल के अकॉर्डिंग आपको कुछ स्टेप से रख देना है। और आगे वाले लेयर में रखने के बाद आपको क्या करना है, फिर से इसका एक डुप्लीकेट बना देना है, यानी दूसरे पैर के नीचे भी एक सेटअप करने के लिए यहाँ पे इसको मूव टू डाउन कर देना है। यानी जो पैर है ये शूज़ वाले इसके पैर के पीछे ये वाला पैर चला जाए। थोड़ा सा आपको थोड़ा सा रोटेट कर देना है ताकि ऐसा लगना चाहिए, एक बनाए बनाए इफेक्ट नहीं लगना चाहिए, एकदम प्रोफेशनल इफेक्ट यहाँ पे आपको दिख रहा है। सो फ्रेंड्स ये सब सेटिंग होने के बाद आपको क्या करना है, फिर से ऑल फोटो ऑप्शन पे चले जाना है। ऑल फोटो ऑप्शन में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से एक शेडो पीएनजी मिल जाएगा। शेडो पीएनजी का यूज़ किसी भी फोटो के अंदर शेडो इफेक्ट करने के लिए हम करते हैं। इसका भी आपको दूसरे पैर के लिए आपको यहाँ पे डुप्लीकेट क्लोन बना देना है। तो देख सकते हैं कि बहुत ही यहाँ पे लाजवाब फोटो एडिटिंग हो रहा है फ्रेंड्स। इस चैनल के लिए और इस वीडियो के लिए सब्सक्राइब तो होना ही चाहिए। सो फ्रेंड्स यहाँ से फिर से आपको क्या करना, ऑल फोटो वाले ऑप्शन में चले जाना। ऑल फोटो वाले ऑप्शन में जाने के बाद फ्रेंड्स इस बंदे का अभी हेयर स्टाइल चेंज करना है। तो यहाँ से आपको हेयर पीएनजी ले लेना है। हेयर पीएनजी को लेने के बाद आपको टॉप पे जो इस बंदे की हेयर है वहाँ पे आपको इसे कम स्ट्रेच करके कुछ स्टेप से लगा देना है।
इसके बाद आपको क्या करना है, फोटो को थोड़ा जूम कर देना है। जूम होने के बाद इस बंदे का जो हेयर है, इस हेयर के ऊपर ये वाला पीएनजी आपको सेट कर देना है। यदि हेयर पीएनजी आपका एक्स्ट्रा जा रहा है तो आपको इरेजर टूल की सहायता से इसको थोड़ा सा यहाँ पे इरेज कर देना है, ताकि इस बालों के अकॉर्डिंग आपका भी हेयर पीएनजी मर्ज हो जाए। सो फ्रेंड्स देख सकते हो कि बहुत ही कॉन्सेप्ट लेवल एडिटिंग यहाँ पे हो गया है। और इसके बाद आपको क्या करना, फिर से ऑल फोटो पे जाना। ऑल फोटो पे जाकर फ्रेंड्स आपको ऐसे एक सिनेमेटिक इफेक्ट का रिक्वायरमेंट रहेगा, तो यहाँ से आपको एक लाइट पीएनजी ले लेना है। लाइट पीएनजी का यूज़ हम हमेशा क्या करते हैं, एक सिनेमेटिक लुक की तरह इसे देखने लग जाते हैं। तो फ्रेंड्स लाइट पीएनजी को बैकग्राउंड इरेज करने के लिए यहाँ पे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन होने के बाद इसे टॉप लाइन करके राइट साइड में सेट करके इस चेक वाले ऑप्शन को चेक कर देना है। सो फ्रेंड्स आपका फोटो यहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स इस फोटो के अंदर एक छोटा सा ग्लो देने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से इफेक्ट ऑप्शन में जाना और इफेक्ट ऑप्शन में आपको क्या करना है, एफएक्स, और एफएक्स में कर देना है आपको एचडीआर, क्योंकि ये ऑप्शन करने के बाद फोटो के अंदर ग्लो इफेक्ट और भी बढ़ जाएगा और cb editing आपका बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ से एक cb editing का कॉन्सेप्ट लेवल यहाँ पे एडिटिंग देख सकते हो। सो फ्रेंड्स कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, इफेक्ट में एफएक्स और एफएक्स में आपको एचडीआर, इसका ब्लर ऑपेसिटी थोड़ा बहुत कम कर देना है, जिसके साथ साथ फोटो बहुत अच्छी तरीके से cb editing लेवल पे आ जाएगा। सो फ्रेंड कैसे लगा फोटो एडिटिंग कॉन्सेप्ट ये वाला, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। Thank you friends.